हेलो बच्चों बड़ मॉनिंग क्या हाल चाल उमीट अब लोग बढ़ी होंगे बहुत मज़री होंगे और बहुत अच्छे से अपने पढ़ाई कर रहे होंगे बेटा स्टार करते हैं आज अपना next lecture cost of capital का अभी तक बेटा जो भी हमने पढ़ा है उसका कोई चेकिंग पार्ट जो मैंने प्रेक्टिस के निए थे वह मैं आपको कराऊंगा देखेंगे कि आपने आज की लिए तरह चालिए तो लेट्स क्विक्ली स्टार्ट अवर रिवीजन तो अगर हम देखें अपने चार्ड में आधे पेज के पहले नोट पे रहे आप एधा प्ट सब कुछ आते हैं तो हम सर कहा तक पहुच गए एकुटिशे कापिटल पहुच गए फटाफट रिवाइस कल देता हमने इता क्या क्या पड़ा है तो पिटेट की बात करते हो अगर हमें टर्म लोन का निकालना है तो सिंपल सा है सर आई 1-2 क्योंकि सर टर्म लोन पे जितना है बात के एक तो उस पर लॉस डिसकाउंट या फिर प्रीमियम हो सकता है इसू के टाइम पे प्लस सर उसके अंदर कुछ फ्लोटेशन कॉस्ट भी हमें कंसिडर करनी पड़े ही तो वह हम लैस कर देते हैं और नेट पोसी निकाल देते हैं रिटिवेबल की बात के तो बिट सब्सक्राइब करते हैं नंबर आफ यह से और ओवर आफ को डिवाइब करते हैं एवरेज वैली ओफ शेयर से इल्टु मैचिवेटी बिटा सिंबल साम ऐसे दो रेट लेते जिस पर नपीव एक पर पॉसिटिव आजा है एक पर नेगेटिव आजा है और सर इंटर सब्सक्राइब करते हैं अगर बात करें पर प्रिफरेंश की था सिर्फ और सिर्फ एक फरक है कि हां पर हमें टेक्स देविट निवल था क्योंकि दिविडेंट इस नॉट एन अलावेबल एक्टेटिचर अंटर इंकम टेक्स एक तो बिटा हम यहां पर क्या करते हैं दी अ सब्सक्राइब और मार्केट प्रिफ जो भी हमें अविलेबल होता है डिविलेबल की बात करते हैं लेकिन यहां पर फरक्षिमेशन होता है टेक्स नहीं आता है और अगर इल्ट पर चोटी से निकालना तो सिंपल अपने को दो रेट निकालने पड़ेंगे जिस पे एक ने दें तो वह हमने सब लिख लिया था उसका बेटा ने देखा था अर्निंग एल एपरोच सेम सर उसमें भी अर्निंग्स पर शेयर डिवाइड भाई मार्केट प्राइस पर शेयर या फिस अपन डिविडेंट इंक्रीज हो रहा होता है ठीकि अगर निव इस तो बेटा ने चीज लेंगे एक्डिस्टिंग इस्वे तो मार्केट प्राइस ले लेंगे इसका देखा था हमने जब ग्रोफ निकालने का तरीका सा एक बी इन्टू आल बी सा हमारे इत्रेंश रिशो और अर्फ रेट और इसके विश्का में ग्रोफ रेट निकाल ऐसे यह मैं आपको आ 1 by N है ठीक है जी रियलाइज डील अप्रोच सर आज मैं कराऊंगा अभी तक करी नहीं है लेकिन आपको अल्रेडी आती ही जब मैं कराऊंगा अरे सरी तो हमें पता है ठीक है सिए प्यम मॉटर्स हम अल्रेडी कर चुके क्या होता है सर कॉस्ट फिक्यूटी होता है रिस फी होगे फिक है पहले सर हम देखते हैं growth निकालने का अर तरीका है हमारे पास ग्रोतहाने का एक और तरीका है अगर मैं अपके needs का है काहाँ कर रखा है कहां पी कहाँ पार अ कि यह या थमेशन फार इंपयट एक हमने दिखा था सफ्टक गॉर्डण चलो homework question पहले चेक कर आए तो फिर हम आएंगे उस पर growth वाले model पर question तो हमाई चेक की निकाला तो प्लीज चलो question no.8 दिया था मैंने आपको क्या था तो इससे आसान question तो हो ही नहीं सकता question no.8 का answer क्या है sir dividend था हमारा 10% of 100 रुपीज 100 रुपीज क्यो लिया योगी था हमेशा face value पे लेते तो बहुत ही simple सा question था question no.9 पे आ जाते है question no.9 क्या था if our energy is issuing preferred stock preferred stock क्यों था preferred shares और common stock होता है मतला equity shares तो अगर preferred stock 100 रुपे पर शेयर पर हम issue कर रहे है with a stated dividend of 12 रुपे बैटा 12 रुपे dividend हम उससे पे कर रहे है flotation cost है 3% तो बताओ preferent shares कितनी होगी हमारी cost तो पेटा सौर पे आपका face value है 3% आपके flotation cost है तो 100-3 97 रुपी आपके net proceeds आ जाएंगे तो 12 divided by 97 आपका answer आया होगा इसमें तो देखो हमने net proceeds निकाली 100 में से 3% माइनस करा dividend हमारा बार रुपे दे रखा था 12 divided by 97 12.37 परसेंट हमारा आगया है बहुत ही simple मजा आगया सर इतने असान question और इतने साही से जवाब बहुत ही बढ़िया question number 15 पे आ जाते हैं अब कर दो रुपे पर शेर करती है और ग्रोथ रेट अश्चार मजा सर आप डिविदेंड ग्रोथ मोडल लगाना है कंपनी ने डिविदेंड पे करा दो रुपे यानि कि सर यह है हमारा डी 0 तो डी 1 निकालें कैसे 2 प्लस ग्रोथ रेट करके डी 1 निकाल देंगे मार्किट पाइस आपको दे रखा है जी आपके पास अविलेबल है तो आप अरांसे कोस्ट अविक्यूटी निकाल ली होगी नेस्ट के रहा का कमणी ने इशू करा 10% डिवेंचर 100 रुपे के हिसाब से और रियलाइज करा 96 पंतर सा नेट प्रोशीज है 96 रुपीज जो कि रिडीमों का बारा साल बाल और बारा परसेंट हम प्रीमियम पे रिडीम करेंगे यानि कि 100 रुपे का शेयर है तो 112 रुपे ह टेक्स बेनेफिट मिल जाता है तो देख लेते हैं जी कोशन नुबर 15 के अभी आंसर बेटा अगर हम बात करें कोस्ट ऑफ इक्विटी की तो D0 हमने लिया है 2 तो बेटा हमने D1 कितने रिकाल दिया 2.12 उसके बेटा हमने फॉर्मलर लगा दिया के इस इकॉल तो D1 अपॉन प्लस जी हमारा गया 14.48 परसेंट अगर बात करें सर हमारा YTM मेथट से प्रिफरेंच शेर का तो बेटा 96 रुपी हमारी कैश आउट फ्लो थी 0 यह पर हर साल पे सर हमने 5 रुपे उसको इंटर दिया क्योंकि 10 परसेंट थी 50 परसेंट हमारा टेक्स सेविंग थी तो 5 रुप नहीं है तो पहले हमने निकाला 5 परसेंट पे हमारी एंट पीविए 13.40 पॉज़िव आरी नेगेटिव लेके जानी है तो सर मैंने पीविए प्रेजेंट फेक्टर 5 परसेंट से बढ़ा दिया वहां पर आई 7.51 नेगेटिव की और उसके बेसे से बेटा इंटर पोलेशन यूज़ करके मैंने आयरा निकाल दिया है तो यह तीनों कोश्ण में नंपर में दिये थे उमीद करता हूं आपको बहुत अराम से हो गए होंगे इनको नोट कर लीजे फिर हम चमसते हैं आज का ग्रोथ मॉडल इसको फटाफ़ट नोट कर लें चलिए स्टार्ट करते हैं से ग्रोथ मॉडल समझते हैं बेटा देखो हम कंसेप्ट पे पूरा टाइम लगाएंगे बढ़िया से टाइम लगाएंगे कुछ भी ऐसा नहीं सा फास्ट है कि तो मैं आपको जल्दी जल्दी बस भर दूं ऐसा कुछ नियों का हम बहुत सब्सक्राइब तो कई बच्चों कोशन आता है अगर आपने कोशन कभी आपने देखा ना हो ठीक है निया कोशन ही बना दे तो भी आप हस्ते खेलते हैं आम से सौल कर दोगे चलिए तो सरा आते हैं हम अपने ग्रोथ मॉडल पे तो इस तरीका ता सर मारा गौर्डन मॉडल चीज इकॉल टू ब्यार कि हमने निकालना सीख लिया है अब दूसरा आता है सर हमारा एवरेज मेथट क्या कहता है सर यह समझ लेते हैं ठीक है लर्निंग नंबर है यह थर्टीन का टू बहुत ही अक्राम चलिए लिख देता हूं में यहाँ पर नोट्स में जिससे आपको रेफरेंस पर आए कि हम यह किस बारे में लिख रहे हैं वैसे तो इको नोट्स आपके कंप्लिटेट लिखे हुए इसे समझाने की नहीं में लिखना हूं चलिए तो पि यह पेटा कंपनी डिविदेंट दे रही है आपको मतलब सब्सक्राइब लगा के डिविदेंट दे रखा है तो आप सिंपल देख सकते हो यार इसमें और इसमें 10% का इंक्रीज है देख सकते हैं और इसमें भी 10% का इंक्रीज है हो सकता आगे आने अले सालों में भी 10% का इंक्रीज दे रखा होगा तो सब्सक्राइब हम ग्रोथ रेट बेसिस की डिविदेंट निकाल लेते हैं ठीक है तो इसमें मैं सीधे कोशन करूंगा concept आपको अल्रेडी पता है ठीक ठीक है आज के दिन सा 16.10 मेरा डिविदेंट है पाँच साल पहले 10 रुपए था पाँच साल पहले 10 रुपए था ग्रोथ रेट निकाल के बताओ ये कोशन है न जी तो बिसिकली हो कह क्या रहे हैं अगर मैं यहीं पर लिख दूँ समझाने के नहीं आपको कि आज है मेरा पाँच साल के एंड पे है 16.10 पाँच साल पहले 10 रुपए हुआ करता था मतलब बिटा पाँच साल उसके ग्रोथ लग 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 के लग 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 के वो सर आज 16.10 आ गया है तो इसका ग्रोथ रेट है क्या ये कैसे निकालोगे सर अगर अगले साल की दिरख को था तो तो नचलों से देखके कि 10 रुपे से 11 रुपे हो गया 10 पाँच बढ़िया बहुत ही बढ़िया लेकिन सर 16.10 है तो चलब कैसे करते हैं तो इसका एक फॉर्मुला देख लेते हैं फॉर्मुला आप अल्लेडी देख चुके हो कुछ नहीं चीज नहीं बताने माला तो के कोश्चन नमबर 16 रही है 16 का आंसर है तो बिटा हमारी करेंट वैल्यू है करेंट डिविडेंड है जिससे हम कहते हैं एक बार की नहीं फ्यूचर वैल्यू एक पर यह ऐसे लिख दो आप हाँ चलो फ्यूचर वैली एक बार की नहीं लिख देते हैं मतलब 5 साल बार 16 रुपे 10 पैसे हो गया है कि टिविडेंड आज की डेट में सब 10 रुपे है फॉर्मुला नहीं बता रहा सर कैसे निकालोगे तो आप कहोगे सीधा कि या मेरी फ्यूचर वैल्यू कैसे आई होगी प्रेजेंट वैल्यू पे बार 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 हमारा ग्रो यह बिल्कुल बढ़ा था हमने स्टार्टिंग में जहां हमने बॉन्ड की निकाली थी कि क्या उस पे रेट ऑफ रिटन आया है ठीक है तो सार फ्यूचर वैल्यू सोलर रुपे 10 पैसे आज की वैल्यू दस रुपे तो बेटा 10 रुपे में हमने कौन सा रेट लगा होगा कि डिवैड रेट तो इस एक्वेशन को हमने स्टॉल कर लिया तो बेटा इसी से हमारा फॉर्मूला निकलता है क्या growth rate is equal to future value divided by present value जो उसकी आज value है जो उसकी पास साल बाद की value है divided by 1 upon n minus 1 ठीक है तो अगर आप notes में लेखेंगे तो notes में आपको यह formula लिखवा रखा है ठीक है यह current dividend हो गया है और यह dividend हो गया and years ago किसे ने साल पहले ठीक है तो हम निकाल देते हैं इसके basis में अब आप कहोगे sir हमें जाके इसकी annuity table में value चेक करनी पड़ेगी हाजी बिल्कुल करेंगे कित्ती value होनी चीए annuity table में 1.61 होनी चाहीज है पाच साल में जाके हम देखते हैं एक बार चलो आपने कहा था sir आप इसकी calculator trick भी बताएंगे हां बेटा बताऊंगा इसी कोशन के साथ मैंने calculator trick बताऊंगा आपको बेटा भूला कुछ नहीं हूँ अब बताऊंगा अब आपको जरूरत आएगी calculator trick की ठीक है तो बेटा अगर हम पहले annuity table में देखें कि पाच साल में एक रुपे की value 1.61 किस rate पे हो रही है तो अगर बेटा अन्यूटी में आएं पाच साल पाच साल का एंजर हमारा यह रहा किस rate पे value 1.61 हो रही है तुसरे हम देखेंगे 10% पे पाच साल की ने पैसा अगर आप 10% पे लगाते हैं तो एक रुपिया आपका 1.611 हो जाता है तो हम क्या सीधे कह सकते हैं आप एस ग्रोफ रेट इस मैं 10% ये ग्रोफ रेट इस मैं 10% ठीक है तो आप exam में सीधे formula लगा जाता है कोई दिखकत नहीं है ये मैंने ऐसे solve इस नहीं करा है क्योंकि बेटा आपको पता होना चाहिए कि formula में data आ कहा से रहा है सर इससे भी solve करा दो न लो इससे भी कर देता हूँ एक ही बात 10 16.10 divided by 10 to the power 1 by 5 minus 1 1.61 to the power 1 by 5 minus 1 is equal to 10% ठीक है जी 10% आई है अब सर आप focus को formula से कैसे निकालेंगे सर अगर मैं annuity table नहीं दी तो क्या करेंगे तो बिटा formula की मैंने trick आपको यहां पर लिखके दिखा रुखिए कैसे करेंगे अगर मुझे 1.61 ही निकालना है सबसे पहले हम करेंगे सर मैंने क्या लिखा है अगर 1.30 1.61 जो भी है उसको इसको एरूट दबाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस क्यारा बारा दबादें बारा बार यह आ गया होगा आपका फिर आप माइनस कर देंगे उसमें से वन वन माइनस करेंगे ताय करता है पॉइंट रिपल दी रो वन वन सेक्स्टू साथ मैं करेंगे अगर बेटा आपकी हैं ना है प्लस वन प्लस वन कर देना उसके रजए बेटा मल्टिप्लाई डिवाइड दिवाइड बार आपको प्रेस करना है तो इसके रहा बनन लिखा मैने लोन के बाद मैं करहा मैं कर रहा एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बार, बार मैंने multiply, divide कर दिये, फिर minus 1 कर देता हूँ, minus 1 कर दिये, क्या आगया, 0.999, इंटू कर दिया, 100%, निकाल लेकर दिये, तो आगया, 9.9935, जिससे मैं round off में 10% लिखता हूँ, ठीक है जी, तो बेटा, इस तरीके से आप calculator use करेंगे, ठीक है, तो इस calculator trick को भी बेटा note कर लेंगे, ठीक है, calculator trick हमें कैसे use करनी है, और फिर हम सब आगे बढ़ेंगे, ठीक है, तो growth model simple है सब, growth rate आपको निकालना होता है, एक तरीका है being to R, और दूसर तरीका है यह, चलिए, note कर लीजे, कोशन नमर 16 भी note कर लीजे, और साथ में इसका calculator trick भी use, note कर लीजे, अब अच्छे बुझेंगे, तो इसके बीचे का derivation के है, तो इसके derivation में क्यों हो जाना है आपको, ठीक है, तो आपको याद ही रखनी पड़ेगी, तो आपको हमेशे याद रहेगी, तो आपको हमेशे याद रहेगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसमें, चलिएगी, तो सर हमने जब समझाएं, कि हमें ऐसा dividend growth वाला भी दे सकते हैं, इसी तरीके से growth हमें एक और तरीके से भी पता चल सकती है, जैसे सर्क, question number आते हैं, 18, question number 18 क्या कहा रहा है, calculate the cost of equity from the following data using, चल, बेटा, growth rate हमने ये निकालना सीख लिया, जैसकि हमां सर्क, dividend कि growth rate पे आ रहा है, ठीके, उसके बाद बेटा हम उसको गौर्णल मॉडल के अंदर रखेंगे, खाम खना हो जाएगा, next आता है सर्क हमारा equity का realized yield approach, ठीके, next आता है सर्क हमारा equity का realized yield approach, realized yield approach क्या कहता है, realized yield approach कहता है कि भाई, जितना, जितना मेरा realized हो रहा है, मतलब सब जितना investor को earn हो रहा है उतना ही company को cost है Realized yield approach होता simple है कि वाई जो rate of return निकल के आ रहा है वो आपका नहीं जैसे सब आपने bond के अंदर निकाला ठीक है जैसे हम YTM method के अंदर निकालते हैं तो बेटा यहीं आपके Realized yield approach होती है और कुछ नहीं है कोई इसमें नया नहीं है ठीक है learning no.14 लखेंगे ठीक है दो तरीके से निकल सकती है दो तरीके से आपसे पूछा जासता है मैं दोनों तरीके आपको सिखा देता हूँ learning no.14 आपको एगा Realized तरीके एक दो लान लेकला है दो under this the return on equity is determined from investor is determined under this return on equity is determined from investor point of view है ठीक है वी केन कंप्यूट बाई टू मेथर्स बटा दो मेथर्स से हमारा कंप्यूट हो सकता है पहला क्या है वाई टी एम तो बटा इल्टू मैचुर्टी जो आपने सीखा था आप बॉन्ड को निकालते हुए डिवेंचस का रेट निकालते हुए प्रिफरेंश का निकालते हुए सेम आप वाई टी एम मेथर्स से कर सकते हुए दूसरा मेथर्स कौन सो होता आपका दूसर मेथर्स होता पिटा जो हमने सर एवरेज मेथर्स सीखा था ग्रोथ हो मडल के निकालते हैं ठीक है तो दूसरा आपके लिख देना है आपके एवरेज एवरेज मॉडल यूस्टो डिटर्माइ रिचल्जा भाई ग्रोथ ठीक है जी सर दो तरीके से हम लोग रियलाइज जीर अप्रोच निकाल सकते हैं मुद्दा क्या है सर रियलाइज जीर अप्रोच के अंदर हमें वो फॉलो करना पता है सर जितना इन्वेस्टर को रिटर्न मिल रहा है चली दोनों के उपर बेस में एक एक कोशन करा जाता हू ठीक हाजार रुपे का यहनोंने शेर परचेस किया रहा है रहा है पास साल के एंड में ग्याराइज पर इस पर रियलाइज इल्ड अप्रोच मतलब सर्क कितना पैसा उसे रियलाइज बेस दियर रहा है इस बाद कितनी परसेंटेज उसे लियलाइज गुई वह कंप्यूट करके बता दीजिए तो चलिए जी करते हैं क्वेशन नंबर 14 14 नहीं कौन सा था क्वेशन नंबर लेर्निंग 14 का क्वेशन नंबर 18 तो लिखेंगे कंप्यूटेशन और के यूजिंग ठीक है देखेंगे कंप्यूटेशन और यूजिंग यह पता नहीं पहन को क्या हो गया है हम सर्फ के ही कंप्यूट करेंगे वाइट यह निकालते हुए सबसे पहले साथ हम एयर्स का कैश फ्लो लिख लेते क्या करते सर्फ वाइट यह में तो देखते किस एयर में कितना कैश इन फ्लो और आउट फ्लो है बेटा जीरो पे इन्वेस्टर के सौर रुपे गए ठीक है पास साल का सर उसका इन्वेस्ट्मेंट था तो 125 एस उसे हर साल न nervous ौई गए हजार रुपे गए है ठीक है एक से पास साल साल उसे 10-10 परसंट डिविडेट अर एक से पास साल काम सीधे 100 रुपे लिख देंगे HE बाल में कि हर साल उससे सो रुपें मिले है अ कि और पांचोी साल के एन ऱे पहसे ग्यारा स हटाइज रुपें वापस मिल गए है टीक है यह राइल । रियलाइस इर फ्रोच किना थांसमें निकालना है अब हम लेधे सार्ध प्रेजेंट वेल्यूत कैसे लेंगे आपका आसपास आजएगा लेकिन अगर आप यहां पर देखोगे तो 120 रुपे इन्होंने फाल्तू दिये हैं पांच साल में तो एक साल में कितने दिये 24 रुपे तो बिटा मोटा मोटा मान सकता हूं कि 100 रुपे हमारा डिविडेंड गया है और 24 रुपे उसे appreciation मिला है एक साल करेंगे तो सौ प्लस चॉबइस करता हूं यानि कि मोटा मोटा साथ 12 पर से पर मैं ट्राइ कर सकता हूं तो मैंने आपको रेट निकालने की टेक्निक बताए या आप 10 परसेंट ले लो कोई दिखकत नहीं है तीक है आप 12 ले लो कोई दिखकत नहीं बस एक पॉसिटीव और पाइक नेगेटिव आना चाहिए ठीक है ठीक है डीप्रेजन रेटिए फैक्टर एंट थाउद लो गया वन ले दिवादा बाई वन फोईंट वन टू एक दो थी चार पाउस ग्रेंट टोटर गाए थी पोईट्स लेटो पो अपर प्रेंट फैक्टर आ जाएगा फैसर न ठीक है जी present value of cash flow निकाल लेंगे यह तो 1000 negative भी आ गई यह आ जाएगा आपका 360 रुपीज 360.4 लिख देता हूँ चलो हमें exact और यह जाएगा 1128 into 0.567 639.6 टोटल आगया साथ 360.4 प्लस 639.6 ओ जी लो बिल्कुल NPV साथ 0 निकल के आ गई है याने की सार इस YTM को यूज करके हैं बजल गया हमारा जो rate of return है cost of equity है यहाँ पे वो कितनी है the cost of equity is 12% तो बेटा यहाँ पर हमने company के point of view से नहीं निकाला देखाए उसका जो return है वही cost of equity है to the company 12% ठीक है जी तो इस तरीके से बेटा मैंने आपको एक method बता दी है नया कुछ नहीं है ठीक है realize कि यह कितना उसे realize हुआ है चलिए इसको note कर दीजे फिर जो में दूसरा method है वो भी आपको बता देखा हूँ इसको note कर दीजे कर दो में दूसरा आपको झालड़ा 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 पिस बताइब चलिए नहीं है इसको नहीं हैं धते जूसरा जो और भी झाल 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 चलिए एक तरीके से देटर और दे रखा हो सकता है वेट आपको वह देखते हैं हम कोश्चन नंबर 17 क्या कह रहा है सर्फ calculate cost of the equity from the following data using realized yield approach आपको हर साल का dividend दे रखा है पहले साल में एक रुपे दूसर साल में एक रुपे तीस साल में 1.2 चौसर साल में 1.25 पाच्य साल में 1.5 बना आप देख रहे हो साथ डिविदेंट कंसिस्टेंट रूप से नहीं बढ़ रहा है कहीं बढ़ रहा है कभी न 5 के में कितना प्राइद है और 5 के में कितना प्राइद तो इस kate में हम लोग लगाते है growth model ठीक है जैसे में आपको अब आता यह average method used to determine growth rate वही वाला मॉडल इसमें लगाते हैं कैसे लगाते समझते हैं बेटा हम देखेंगे हर साल हर साल उस इन्वेस्टर ने कितना कमाया देखो रियलाइज दील अप्रोच है हम इन्वेस्टर के से सोच रहे हैं तो हम देखेंगे यह वन में कितना कमाया विटा यह वन में मिला है उसे डिविडेंड प्लस सर अगर हम देखें अगर मैं यहां पर टाइम लाइन मना दूए एक बार पहले मैं टाइम लाइन बनाकर समझाए तो आपको 0 1 2 3 4 0 1 2 3 4 5 ठीक है तो पॉर्शन में क्या डिटा दे रखा है आपको हर साल कितना डिविडेंड मिला है यह आप दा सकते हैं 1 1 1.20 ठीक है जी 1. पॉइंट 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 इकने पॉइंट परिशांकर रखा हैं तो पॉइंट आपको हर साल का डिविडेंड दे रखा हैं आपको हर साल का शेयर प्राइस बता रखा हैं सबस्ट पॉइंट के शुरुआत में कितना है नौर पर यहां पर के एंड में कितना नहीं नहीं पॉइंट रखा हैं शेकिन यहीएर नहीं ही बात रहुगत 9.75 यहां पर हो गया वेटा 11.50 यहां पर हो गया 11 और यहां पर हो गया 10.60 फिफ्ट एर के end का हमें नहीं बता रहा कर तो छोड़ देते अब हमें सरक्षा क्या निकालना है हमें ख़र साल इंवेश्टन ने कितना कमा है तो अगर मैं यहां पर बात करूं आप से जीरोयर पे आपने मान जीव范ड में पैसा लगा यहां और वैंद बात करूंे एक साल के end में आपने कितना कमा एक साल किन यह जाती है आत の चीज़े कमा है एक तो आपने डिविड인데 कमा आया है एक रुपे का प्लस सर जो इस पर 75 पैसे का एप्रिसियेशन आया है वो भी कमाया है तो इसे हम बेसिकली कहते हैं वेल्थ रेशो मैं आपको बनाता हूं कैसे निकालते हैं कि येर वन कितना आगया था हमारा सर एक रुपी हमने डिविदेंड कमाया 9.75 हमें एंड में मिले और शुरुवात में हमने कितने लगाए थे नौ रुपे तो वन प्लस 9.75 डिवाइड वाई 9 तो बटा आगया 1.1944 याने कि सर मैंने अपनी वेल्थ पहले दिन एक रुप्या लगा के उसे 1.1944 कमा लिया ऐसी बिटा कर मैं येर टू की बात करूं तो हमने इसे कमाया डिविदेंड एक हमें एंड में मिले पैसे 11.50 और स्टार्टिंग में कितने लगाए हमने 9.75 अगर एक साल की शुरुआत आपको 1.2820 ठीक है अगर मैं येर 3 की बात करूं तो बिटा आपने स्टार्टिंग में पैसे लगा 11.50 और आपको डिविदेंड मिला 1.20 ठीक है और एंड में आपको पैसा मिला 11 याने कि 11 ब्लस 1.2 डिवाइड वाई 11.5 तो बिटा आगे आपको 1.0608 ठीक है और अगर मैं येर 4 की बात करूं तो बिटा येर 4 में आपको डिविदेंड मिला है 1.15 एंड में पैसे मिला है बिटा आपको 10.60 और स्टार्टिंग में कितना लगा है आपने येर 4 के स्टार्टिंग में लगा है हमने 11 रुपे तो डिवाइड वाई 11 तो बिटा आगा है 1.0681 1.15 4th year के आपको end में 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 10.60 वापिस 1.25 दिविदेंट 4th year का ठीक है जिसर 1.25 5 प्लस 10.60 डिवाइड वाइड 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 तो बिटा यह आ गया है 1.0772 तो हमने सर यह निकाल लिया कि हर साल में हमारा एक रुपिया बढ़के कितना हो जा रहा है तो यह होता है सर नमारा वैस रेशो यह हमें सर कभी यूज करना पड़ता है जब बिटा आपको शेर के अंदर का इन मुवमेंट दे रखाओ और डिविदेंट भी दे रखाओ पहली चीज दूसर चीज सर अनीकुल हो ठीक है अगर सर इकुल हो था तो महीने बहुत अधान हो था अनीकुल हो जो यह हर साल का अलग-अलग वेल्थ रेशो निकालना पड़ा अब सिंपल अपना ग्रोथ फॉर्मला लगाएंगे इस इकॉल टू क्या होता सर फ्यूचर वैल्यू डिवाइड वाइड प्रिजन वैल्यू ठीक है तो एक तरीके से हमने हर साल का यही तो निकाल रखना है आपे हर साल का यह फ्यूचर प्रिजियर मतलब सर जो हर साल का हमने निकाला है उसे कम्मायन करतेंगे अब जब हमने घ्रोथ मोडरन के अंदर बश्यूचर दिविडेंग निकाला है फोड़ो यार क्या करना ऐसे नहीं करेंगे भाई यह चार साल का ही है हमारा हमने इसका निकाल देना है 1.1944 into 1.2820 into 0608 into 1.0772 तो बटा आगे है 1.7497 to the power 1 by 4 minus 1 चलिए साथ देखते हैं एक रुपिया हमारा 1.7497 कब होता है ठीक है एक रुपिया हमारा इतना कब होता है एनटिक फा नदें फाइल में जाकर देखते हैं चार साल बात 1.74 कहा तो नहीं नहीं आ रहा चलिए नीचे आकर देखते है यह रहा यह राजी 15% में हमारा पैसा एक रुपिया 1.74 आ जाता है तो मैं यहां पर रियलाइज इल अप्रोच यूजिंग हमारा एवरेज मेथर्ड ऑफ ग्रोथ मॉडल हमने यूज करके बता दिया है यहां पर कि भही है मेरा जो आर है या के ही है वो 15% आ रही है तो कोई करिवाइस करने दे में रियलाइज इल अप्रोच कुछ नहीं है रियलाइज इल अप्रोच है बस हमें देखना है कि इन्वेस्टर के पॉइंट ऑ व्यू से में कितना रिटर मिल रहा है दो तरीके से डेटर दिया जा सकता है एक जा सकता है सर वाइटियेम अप्रोच की नहीं जहां पर आपको बता रखाओ कि हर साल के केशिंवकेश आउट फ्लोग कितने दूसरा आपको दिया जा सकता है सब जैसे हमने यह आला कोशन कर आ है जहां पर आपको हर साल का यह पिटल एपिसेशन भी बताया होगा और डिव गूम जाते अब नहीं घूमोगे अब आप पुरे आप से करके आओगे चले दिनोट करे देन वी विल मूव फॉवड तो इसके साथ मारा cost of equity अब पूई देकर से खताम हो चुका है देखो जो सबस्यादा cost of equity के अंदर आएगा वह आएगा आपका dividend growth model ठीक है तो सबस्याद आएगा आपको dividend growth model या फिर CPM model लेकिन हमने साथ में बागी साथ चीजे भी करते हैं चलनी है अज़ा नहीं कुछ भी छोड़ेंगे क्योंकि बागी सब मीन आप देखो गए किसी बड़े question के अंदर छोटा सा part बनके आ सकती है अच्छे एक बच्चा पूच रहा है सब पिछले question में आपने सिर्फ एक rate पे ही क्यों निकाला आपने दो rate लगा कि interpolation क्यों नहीं करा बिटा एच्छी बता हो जब आपकी NPV 0 ही आ रही है तो मुझे interpolation लगाना कि यह तो बिटे मेरी किस्मत है कि 12% मुझे सीधा सीधा मिल गया तो मैंने 12% लगा दिया ठीक है हो सकता है सब मैं पहले 10 लगाता तो मुझे 14 या 15 भी लगाना पड़ता और फे interpolation से लगाता तो बिटे अगर पहली बार में 0 आजे तो ऐसा नहीं करूंगा नहीं है वैसा नहीं करना ठीक है चलिए दी तो सर हमारा cost of equity था complete हो गया है अब हम next topic छेड़ते हैं cost of retained earning कि देखते हैं रियलाइज एल्ड अप्रोच भी हो गया देखिए यह जो हमने geometric mean method करा था कोई साही method बोल दो यार average method बोल दो geometric mean method बोल दो कुछ भी बोल दो ठीक है जी उसी के थाफ से हमने solve करा था ठीक है तो बटा cost of equity के अंदर सब कुछ हो चुका है हमारा next आते है sir cost of retained earning देखो generally generally sir हमारा cost of is equal cost of equity is my cost of retained earning return earning क्या होता है sir यह वो पैसा होता है जो हमें dividend में देना था लेकिन दिया नहीं हमने company में reinvest कर दिया तो पैसा किसका है sir यह equity shareholders का तो equity shareholder से sir जो पैसा लगा रखा है उसकी expectation सेम होगी कि जितना मुझे तुम equity share capital पे return दे रहे हो उतना ही मुझे retained earning पे भी दो नहीं दोगे तुम उसे dividend की form में निकलवा लोगा ठीक है तो बेटा इस तरीके से generally हमारा ke is equal to kre है ठीक है तो अगर मैंने मानलो CAPM method के साब से ke निका लिए उसी को मैं kre भी बोल सकता हूँ लेकिन sir दो इसके exception है वो हमें ध्यान रखने है पहला exception कौन सा है sir अगर हमें personal tax rate और brokerage दे रखी है तो उस case में क्या करेंगे sir के में इसे tax personal tax और brokerage हटा देंगे basically reason क्या है जब आप retained earning को वापस निकाल रहे हो तो जो personal बनलब बंदे के पास जो पैसा आरा उसको personal tax भी देना पड़ता है उससे तो हमने personal tax हटा दिया इसमें से cost में से और अगर उसकी कुछ brokerage निकल लिए उस transaction में तो वो भी हटा दिये ठीक है तो मालना आपको के दे रखिए 15% ठीक है के के दे रखिए आपको मान लिजिए 15% पर्सनल टेक्स टीप लिखा है मैंने corporate टेक्स नहीं पर्सनल टेक्स लेटे मान लिजिए आपका 40% और ब्रोकरेज है उस पर 0.4 परसेंट चाहँ परसेंट तो क्या कहलेंगे 15% इंटू 0.6 इंटू 0.9 से निकल के आ जाएगा 8.64 सिंपल तो पेटा एक जगे तो यहाँ पर जो हमने Gordon model पढ़ा था ठीक है dividend growth model हमने पढ़ा था यहाँ पर difference होता है जब बेटा हम नीचे market price लेते हैं तो उसमें से हम flotation cost minus करते थे याद होगा आपको यह flotation cost भी तो मेरे पास से जाएगी तो जब हम equity share capital की cost of equity निकलते हैं तो flotation cost minus करते थे retained earning में नहीं करते हैं logic क्या है बिटा देखो जो equity share capital का पैसा होता है वो आप market से raise करते हो ठीक है आपको lawyers को पैसा देना पड़ता है flotation cost क्या थे हमाई से lawyers को पैसा देना अंडराइटर को पैसा देना सब चीजे है क्या retained earning भी आप market से raise करने जा रहे हो नहीं सर रेटेन अनी तो self generated internal cash flows है जो की equity shareholders को belong करते हैं तो जब मैं इसे कहीं market से raise नहीं करने जा रहा हूँ तो यहाँ पर flotation cost भी नहीं आएगी ठीक है तो दो differences बता है मैंने पहला difference सर केई अगर दे रखा और आगको personal tax rate और brokerage दे रखे तो वो minus कर दे ना ठीक है अगर flotation cost दे रखी हूँ और आप dividend growth model लगा रहे हो तो P.O. में से flotation cost minus मत करना retained earning ने और normal वाले में करते हैं अम लाग क्योंटे शेक capital की नहीं करते हैं चलिए स इस पर जरा हमें एक आथ question करा दीजिए बिल्कुल कराते हैं मिटो Question number 20 ABC company provides the following details dividend दे रखा है D04.19% growth rate दे रखा है 5% और P.O. दे रखा है 50 वो कहरे है retained earning निकाल के बताओ चलो निकाल देते हैं बहुत ही अतान सा लग रहा है Question number 20 इस पर से पहले हम निकाल देते हैं D1, D0 कितना है हमारा 4.19 इस पर लगा देंगे growth rate, growth rate कितना है growth rate है हमारा 5% 4.19 into 1.05 तो यह आगे सब 4.3995 P.0 कितना दे रखा है हमें सब P.0 दे रखा है 50 और G दे रखा है 5% तो सरफ क्री निकालने को प्लस G कर देंगे दिया जाएगा 4.3995 divided by 50 plus growth rate कितना है 5% 0.05 4.3995 divided by 50 plus तो बटा आगे 13.799 या फिर मैं इसे round off में 13.8% लेख सकता है हमने खाना कुछ नहीं है हमने dividend growth मोड़ा लेका ला है के is equal to pay यह बात कहता हूं question number 21 देखते है question number 21 में क्या दे रखा है ABC company provides the following details risk free return of risk free rate of return दे रखा आको 7% beta दे रखा company income 1.20 और RM-RF मतलब सब्सक्राइब जो risk premium होता जो हम bracket के अंदर लिखते हैं वो दे रखा आको 6% उन्होंने कहा cost of return earning निकाल दो CAPM method से अरे भाई तुम अगर यह line नहीं भी लिखते तो भी हमें पता है CAPM method से निकाल देंगे ठीक है तो इतना असाल question मैं आपको नहीं करा रहा हूं homework से करके ले आना ठीक है CAPM method से लागे हमें दो line में question solve कर देना है धियान रखेंगे साथ CAPM model के अंतर cost of equity cost of return earning में कोई फरक नहीं है हमने देखा था सिर्फ और सिर्फ हमारा एक case से फरक आता है जो कि है dividend growth model compute करते हुए और दूसरा आता है सर अगर हमें personal tax या brokerage दे रखी हो investor की ठीक है तो question no.21 भी हमारा इस तरीके से हो जाएगा question no.22 अच्छा question है बढ़िए question है let's see कैसे करना है important mark कर लेगा क्योंकि आपको revise करना ही करना है question no.22 में क्या रहता है face value of equity shares of a company's rupees 10 while current market price is 200 रुपे पशे है बेटा face value दस है लेकिन market में 200 रुपे का जलना है कि ऐसा होता है हाँ बेटा विलकुल होता है आप कभी कोई भी share देखोगे आप उसका जाके annual report financial statement download करना और उसमें देखना face value किती है 1 रुपे 2 रुपे 10 रुपे रहे है market price company is going to start a new project यह नया पुझा करने जा रहे है and planning to finance it partially by new issue and partially by retained earning वो के रहे है नया पुझा करने जा रहे है कुछ नहीं वो issue से पैसा उठाएंगे और कुछ retained earning को भी use कर लेंगे you are required to calculate cost of equity shares as well as cost of retained earning वो के रहे है cost of equity share भी निकालो अगर issue price आपका 190 रुपीज है और flotation cost आपकी 5 रुपे है ठीक है issue price 5 रुपे है sorry issue price 190 रुपीज है flotation cost 5 रुपे है और dividend at the end of first year बलब सर्क D1 आपको already निकाल के दे रखा है 10 रुपे है और growth rate 5 रुपे है चलिए तो इस case में आपसे K.E. और K.R.E. दोनों पूछ रखा है तो मैंने इस यह question important mark करा दिये क्योंकि बेटा इस अकेले question से आपकी सारी चीज़े revise हो जाएंगी बेटा P0 कितना है आपे 190 सर हम 200 क्यों नहीं ले रहे हैं बेटा अगर हमसे existing shares का पूछा जाता ठीक है अगर हमसे existing share की cost पूछ आती तो हम 200 लेते लेकिन अब हम new issue कर रहे हैं तो हम क्या लेंगे सर issue price अगर आप मेरे notes में आके देखोगे हम क्या लेते हैं सर अगर हमने issue कर रहा है तो net proceeds देते मदर जित्ता पैसा मुझे रेसीव हुआ और अगर हमने सर पुराना है तो हम market price लेके चलते हैं अगर आप dividend growth model में देखोगे अगर existing है तो हमारा सर P0 यानिकी market price जाता है new issue है सर net proceeds जाती है तो इस case में बेटा हमारा net proceeds किती है सर 192 रुपे, flotation cost बेटा 5 रुपे, d1 हमें दे रखा है 10 रुपे और growth दे रखा है हमें कितना 5% सब्सक्राइब निकालनी cost of equity क्या आजाएगा तो दी 1 अपॉन P0 प्लस G, d1 कितना है 10 डिवाद बाए 190 यहां पर net proceeds रुखते है यहां पर यहां पर माइनस करकी भी दिखा देना 185 तो यहां पर आजाएगा था हमारा 185 प्लस growth रेट कितना है पांच परसेंट तो यहां आजाएगा हमारा 10 डिवाद बाए 185 यहां पर आजाएगा था 10.40 परसेंट यह 10.41 परसेंट अगर मैं round off कर तो तो ठीक है के आजी लिखते जाएगा दीवन अपॉन अपॉन नेट प्रोसेड प्लस जी यहां पर बिटा जो नेट प्रोसेड यूज होंगी तो यह फ्लोटेक्शन कॉस्ट माइनस नहीं होगी तो यह 190 ही रहेगा 5 परसेंट यहां जाएगा 10 डिवाद बाए 19 यहां जाएगा 10.26 पर चूएगे वी डू नुन अट रिडूस फलोतेशन कॉस्ट नेट प्रोसेड वाई जाएगा जाएगाइगा फ्लोटेशन कॉस्ट थैंक है तो बॉटेज यह नोट आप यहां नहां पर भी लिखेंगे और question के उपर भी लिख लेंगे जिससे आपको revision में ध्यान रहें do not reduce flotation cost while computing के आर ठीक है जी चली note कर लीजे इस question को फिर हम बढ़ते हैं आगे इस chapter में चली note कर लीजे फटा फट चली इसके साथ हमने सारे तरीके की cost निकालनी सीख ली हमने cost of debt सीख ली cost of preferentials देख ली cost of equity देख ली cost of return earning देख ली इसके लावा सार और किसी भी तरीके से माई पास cost निकालनी के method नहीं है तो हम देख लेते सार अब हमाई आगे करना क्या है फिर तो इस बाद देख लेते हैं अगले question किस से related question number 23 cost of retained earning निकालनी है homework से कर कहेंगे कुछ नहीं है तो इसके इंदर flotation cost और personal taxes दे रखा है और आपको cost of equity दे रखिए तो आपको cost of equity पे tax benefit और brokerage benefit दे देना है तो यह आप homework में करके लाएंगे question number आते हैं 24 पर पढ़ते हैं क्या question है 15% convertible debentures of rupees 100 at par with a maturity period of 6 years पेटा 6 साल का maturity period है on maturity each debenture will be converted into 2 equity shares of the company साथ 2 equity share मिलेंगे एक debenture के बतले convert होगे the risk free return is 10% beta risk free rate of return 10% है market risk premium है 18% ठीक है जी and beta of the company is 1.25 beta सार हमें 1.25 दे रखा है the company has paid dividend याने की D0 दे रखा है 12.76 रुपीज पर शेर 5 years ago it paid dividend of rupees 10 per share flotation cost is 5% of issue amount निकालना क्या है calculate cost of convertible debenture using approximation method तुस्थे मिटे हैं पर काफी चीज़े बता दिया आपको अगर आप question ध्यान से पड़े तो हमें क्या निकालना है cost of convertible debenture cost of convertible debenture देखने की नहीं हमें देखना परता है हमें यहां पर इस line में दे रखा है cost of equity निकालने का तरीका इस line में क्या दे रखा है मैं cost of equity निकालने का तरीका और हमाई साथ जो यह line है इस line में दे रखा है sir क्या dividend growth model का data ठीक है इस line में में sir dividend growth model का data दे रखा है लेकिन यहां पर एक चीज मिसिंग है हमारी क्या sir price market price of share तो क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ sir cost equity CAPM model से निकालू और उस cost of equity को dividend growth model में रख दूँ और हमारा sir P0 निकल के आ जाए क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ हाँ बिल्कुल ऐसा कर सकते हैं और हमें ऐसा ही करना है तो चलिए करते हैं solve question no.24 ठीक है एक बार से share की value निकल के आ गई फिर हम sir अनाम से approximation method निकाल के केड़ी निकाल देंगे चलिए करते हैं कॉस्चन no.24 का part 1 सबसे निकालेंगे सा कॉस्ट of equity क्या है रिस्क फ्री प्लस बेटा आरे माइनस आरे ठीक है जी रिस्क फ्री रिटन कितना है अधर दस प्रतिश्यत है हमारा रिस्क फ्री रेट अफ रिटन बेटा है 1.25 और सब प्रीमियम कितना है अठारा परसंट अठारा परसंट से हमें प्रीमियम दे रखा है सीदा ऐसा मत कर देना अठारा मेंसे दस लेस्क कर देना यह अलड़ी लेस्क वह हुआ है तो बेटा की कॉस्ट of equity आ गई है 32.5 परसंट अब बेटा ध्यान से देखना जहां पर सारे बच्चे गलती करेंगे वो मैं आपको पॉइंट में जहां से बताता हूँ देखो इन्होंने कहा है कितनी लाइफ है 6 साल की लाइफ है आपके किसकी डिबेंचर की मतलब सब 6 साल बाद का मुझे equity share की value निकालनी है अगर आज की निकालनी होती तो मैं क्या करता के is equal to d1 divided by p0 plus g अगर आज की निकालनी होती तो यह करता कि सर आज के साल के end में कितना dividend जाएगा उसके साथ से कर देता अगर सर मुझे यह 6 साल बाद की निकालनी है तो मैं क्या use करूंगा ke is equal to d1 plus 6 6 साल बाद का मतलब 6 साल बाद मेरा क्या dividend expected है वो divide by p0 plus g तो बेटा उस के से मेरा 6 साल बाद का market price निकलेगा तो बस यह चीज़ हमें ध्यान रखनी है इसके नहीं आप एक note लिखेंगे for computing share price at the end of 6 years we will use dividend growth growth model okay are you looking at the dividend used in this model should be should be expected dividend expected dividend at the end of 6 years okay बच्चे हमें सब कुछ सभी करते हैं बस वो dividend D1 ले ले लेते हैं नहीं आपको D7 लेना है कुछ बच्चे D6 ले ले लेते हैं ठीक है ठीक है इससे हम सब्सक्राइज निकाल लेते हैं अच्चा प्राइज निकालने से पहले बेटा हमें ग्रोथ रेट और निकालना पड़े हैं ग्रोथ रेट कुछन में डिरेक्टली नहीं दे रख रख हैं कि एक मेंट देना पेटा जलू हां जी वापत आदे पेटा आपको डिरेक्टली निदे रखा कुछन में बोल रखा है कि भई 12.76 परसेंट इन्होंने आज ही डिविडेंट दिया है जबकि 5 साल पहले 10 परसेंट दिया था तो ग्रोथ रेट कैसे निकाल लेंगे हैं कि दी जीरो डिएड़ दी एन वन टू दी पावर एन माइनस वन डी जीरो किता है 12.76 पांच साल पहले किता दिया था 10 रुपे टू दी पावर वन अपॉन फाइग माइनस वन या देगा 1.276 हम देखने से सर पांच साल में 1.276 कहां पे हो रहा है पांच साल में 1.276 पेटा पांच परसेंट पे हो रहा है तो हम इस तहीं के से ग्रोथ रेट भी निकाल लेंगे 5 परसेंट ठीक है तो सर हमारा ग्रोथ रेट पांच परसेंट निकल के आ गया है अब हमें क्या करना है सर पी जीरो निकालना है चलिए निकालते हमें पता है सर के इस इक्वल टू डी सेवन डिवाइड़ वाई ती जीरो प्लस जी होता है ठीक है झाल हां जी वेड़ा सोई रुकावाट के लिए खेद है हां तुसरा हम कहा रहते हैं के इस इकॉल प्रसें या फिर मेंसे सर पॉइंट 325 भी लेख सकता हूँ ठीक है डिविदेंट सर अभी हमारा करेंट कितना चल रहा है 12.76 चल रहा है लेकिन सर इस पे हमें ग्रोथ लगानी पड़ेगी 1.05 की साथ पावर क्योंकि सर आज के निकालते तो एक पावर लगाते लेकि सर छे साल बात का निकालना है तो 1 प्लस 6 7 पावर लगा दिये हमने ग्रोथ रेटर पेटर 0.05 और यहां पर आ जाएगा पी 0 तो अगर हम इसको सॉल्व करें तो यह उट के चल रहा है हमारा यहां पर 0.325 माइनस 0.05 0.325 माइनस 0.05 0.275 वो जाएगा वो नीचे आजाएगा तो यह आजाएगा आपका 12.76 इन्टो 1.105 इन्टो 1.05 इन्टो 1.05 दो कि नीचा शह साथ इन्टो 12.76 तो बटा उपर आगया आपका 17.954 ठीक है 0.05 उदर गया नीचे आगया फिर यह आजाएगा 2.75 और इधर आजाएगा मारा पी ओ तो यह डिवाइड वाइड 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 दे रखा था यह पी मोडल के दास्ते बागी साथ देटर देखा था दिविडेंड को मॉडल का तो बहाँ पर हम करके पी ओ निकाल दिये 65.28 ठीक है जी अब इस कोशन के अदर कुछ नहीं बता है क्योंकि सर अब हमें निकालनी है कॉस्ट ओफ डिवेंचर बेसिज दी कौन सा मैथाड एप्रोक्सिमेशन मैथा तो सबसे पहले हम निकालेंगे इश्यू प्राइस इश्यू प्राइस ओफ डिवेंचर कितना है सर हमें बोला गया है 100 रुपे का था ठीक है और इस पर फ्रोटेशन कॉस्ट थी 5 परसेंट तो 100 माइनस 5 परसेंट ऑफ 100 रुपीज 95 रिडिमेबल वैल्यू कित्ती है सर या तो 100 रुपे है या फिर हमारा एक्विटी शेर का प्राइस है तो टू इंटू 65.28 या जाएगा 130.56 तो सर हम रिडिमेबल वैल्यू क्या मानके चलेंगे सर एक्विटी शेर की वैल्यू तो सर आई 1-D प्लस रिडिमेबल वैल्यू माइनस नेट प्रोसीड्स डिवाइड़ बाई एन और होल डिवाइड़ मेंटा आरवी प्लस एनपी डिवाइड़ बाई 2 चलेंगे तो आई कितना है सर हमें बताये गया है 15% कनवर्टिबल डिवेंचन है तो 15 रुपे दिया होंगे ह प्लस प्लस रिडिमेबल वैल्यू किती है सर हमें निकाली अभी 130.56 और नेट प्रोसीड्स है 95 रुपीज बेटा पीरेड अच्छे है साल का सॉल्व करेंगे से तो 130.56 प्लस 95 डिवाइड बाई 2 या जाएगा डिनॉमिनेटर में 102.78 और नुम्रेटर में क्या आएगा 130.56 माइनस 95 डिवाइड बाई 6 प्लस 9 या जाएगा 14.93 तो 14.93 डिवाइड बाई 12.78 या जाएगा बेटा आपका 13.23 परसेंट ठीक है जी तो सर इस तरीके से हमने निकालती है इसको नोड करेंगे देन हम उसके बाद आगे वड़ेंगे तो अच्छा कोशन है बेटा पार्ट वन गुट कोशन इसको रिवीजन में जरू रखेंगे कैसे इंडिरेक्ली इन्होंने इन्होंने डिविडेंड ग्रोज मॉडल का यूज करके आपसे कॉस्ट आट निकलवाई है चलिए तो पैटा इस कोशन के उपर भी नोट लिख लेंगे जरूर यहां पर कोशन के उपर जरूर नोट लिख लेंगे यहां पर हैच लगा लिजे यहां पर लिखेंगे वी नीड टू कम्प्यूट डी सेवन जो यहां पर गलती करोगे वो जरूर लिखने है डी सेवन इन डिविडेंस ग्रोज मॉडल ठीक है एक तो यह पॉइंट हो गया इसके और दूसरा पॉइंट हो गया बेटा वी यूज के एस पर सीए एंट डिविडेंस ग्रोज मॉडल सा हम पी जिरो निकाल देंगे चली तो पैटा यह कोशन होगे असा सेकेंड पार्ट सेकेंड पार्ट बहुत हुसान है सर फाइप परसेंट प्रिफेंशे से सो रुपे के जिनको हमने दस परसेंट प्रीमियम पे इश्यू कर रहे हैं यह शेज बिटा दस साल बाद रिडीमेबल रिडीम किससे बहोगा यह नहीं बता है तो आप पार पे करेंगे और फ्लोटे माइनस आपका जो इश्यू प्राइज है यह माइनस हो जाएगा तो इसको माइनस कर देंगे 110 परसे माइनस 6 परसेंट आपका इश्यू प्राइज निकल के आ चाएगा उसके रिडीमेबल दास सल बाद है पांच परसेंट मिलेगा यानि कि वन टू टैनियर जो आपका ठीक है जी तो 24 का पार्ट टू आप घर से करके लाएंगे कोशन नंबर 25 क्या है जी कोशन नंबर 25 गामा लिमिटेड हैस फाइव लैक रूपीज वन ओर्डनरी शेर्स ओर्डनरी शेर्स मतलब एक कुटी शेर्स हूस करंट एक्स डिविडेंट एक्स डिविडेंट क्या ठीक है उसके बारे में भी एक कोशन आएगा आगे तब मैं आपको पूरा सुम्झा दूँगा तो एक्स डिविडेंट मार्केट प्राइस नॉम्मल मार्केट प्राइस हमारा डेल लुपे है कंपनी ने सर अभी अभी डिविडेंट पे गिया 27 पैसे ठीक है जी एंड डिविडेंट आ एस्पेक्टे टू कंटिन्यू एड दिस लेवल फॉर सम टाइम ठीक है वो कह रहे भी यह डिविडेंट इतना ही रहेगा 27 पैसे ही रहेगा यत दर कंपनी थो नो डेप कैपिटल कंप्यूट यह क्या आगेए वेट एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल तो अब समझते हैं इस कंसेय्ट को यह कोशन तोह मार लां लांद दिखने करी निन साथ वैटि अवेरेज कॉस्ट अव कैपितल वेटेट एवेरेज कॉस्ट अव कैपितल या इसे सम्ट शॉर्ट फॉर्म में बोल देन वेक या फिर हमें से बोल देते हैं के वो तक कैसर और निकालते हैं क्यों दोनों चीह समझते हैं क्यों और कैसे दोनों समझेंगे बिटा माल लीजे आपका जो कंपनी है वहाँ पर चार सोर्स ऑफ फंड्स है ठीक है आपने डिवेंशे से पैसा ले रखा है प्रिफरेंशेल स देख लिए हर एक की कोस कैसे निकलती कैसे एक की माली छेपसंट एक की साथ एक की आट एक की नो ठीक है अब आप इन्वेस्टमेंट ढूँदने जाओं कि आपको पैसा कहा लगाना है ठीक है आपको मैं नौ पर्सेंट का रिटरन देजूंगा लिकिन अब आपके पास है इसे नहीं होता है सिर्ट कर तो एसे नहीं होता है एक लिए ब़बाइड़ रेट चाहिए तो बच्चे केंगे सर बहुत यह असान है यह लो एक का 8% एक का 10% एक का 12% एक का 14% चलो सर इन सब को multiply करके इनका average निकाल देते बात खतम पैसा है जब 8 10 12 14 divided by 4 लो जी रो 11 परसेंट निकल के अगे सार इस दो का एवरेज क्या दो सार 11 परसेंट जो परवाला 9.99 परसेंट मानलो जी आपने 14 परसेंट पे सोर्स उठा रखा है फंड का तो क्या आपको 11 परसेंट पे निकालना चाहिए नहीं तो सर हम कभी भी सारी कॉस्ट का सिंपल एवरेज नहीं निकालते हैं हम वेटेड एवरेज निकालते हैं तो फाइंड आउट कि मेरी ओवराल क निकालने का पहले मोटिफ क्या होता है सर जिससे हम इनुवेश्टिमेंट कित्ते परसेंट का चाहिए वेटे निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं इसके नहीं एक स्टेट्मेνट मनता है जो सर हमने नोटे में लिख रखा है सबसे पहले हम लिखते सब सोर्स जो भी आपका सोर्स है उसकी सर वैल्यू कितनी है कि सोर्स से हमाद सर पचास लाख है कि सोर्स से साट लाख है कि सोर्स से बीस लाख है क्योंकि जगो जिसकी जितनी ज्यादा वैल्यू उतनी ज्यादा उसकी सुनी जाएगी ओवराल कॉस्ट म निकालेंगे weights का सरम make show करेंगे कि total हमारा one आजए ठीक है फिर सब यहां पर सब की cost निकलेंगे बान लिए एक की 12 है एक की 14 है एक की 8 है एक की 10 है एक की 16 है ठीक है उस weight को और इसको multiply करेंगे a into b ठीक है और फिर यहां पर आपकी निकल के आएगी वह overall cost of capital निकल के आजए ठीक है तो पिटा इस तरीके से हम लोग weighted average cost of capital कुछ रॉकेट से नहीं कुछ नहीं है सिंपल चार sources of fund है उनके हमाएं पास value है उस पर weights निकाल लीजिए weights को cost of capital से multiply कर दीजिए आपका weighted average cost of contribution आ जाएगा ठीक है चलिए इसके उपर base day question करते है तब आपको पूरा clear हो जाएगा question number 25 मैंने आपसे क्यों homework में बोला क्योंकि बेटा इसके अंदर एक ही source है इसके अंदर सिर्फ एक ही source है equity share capital ठीक है एक ही source है उस case में weighted average cost of capital निकाल ले तो हम कह देंगे भाई एक ही source है तो वही हमारी weighted average cost of capital हो गई एक source है जो 100% है ठीक है तो उसकी जो cost of capital है वही हमारी overall cost of capital भी हो जाएगी इसके अनों question number 25 आपको homework में दिया था क्योंकि बहुत असान चोटा सा question है question number 26 यहां पर क्या कहने तो following details are provided by GPS Limited क्या है equity share capital है मेरे पास 65 lakh की बिटा यह amount दे रखे हैं कि किस काम में आएंगे इस तर weights निकालने के ठीक है तो बिटा equity share capital दे रखे है 65 lakh की preference share capital दे रखे है 12 lakh की 15% debentures दे रखे हैं 20 lakh के convertible debentures दे रखे हैं 8 lakh के cost of equity capital for the company is 16.30 मेटा K.E. आपको दे रखा है income tax दे रखा है 30% आपको weighted average cost of capital निकालनी है चले जी करते हैं बहुत ही असान सा question solve ठीक है question number 25 cost of equity किती दे रखे मुझे cost of equity हमें दे रखे 16.30% ठीक है उसके बाद बेटा हमें क्या दे रखा है और किसी की cost नहीं दे रखे तो बेटा cost of preferences कितनी माल लूँगा सर हम 12% दे रखे 12% ही माल लेंगे क्योंकि जब हमारे पास issue price नहीं है next proceeds नहीं है redeemable value नहीं है तो हम सबको 100-100-100 मानेंगे और 12% का as it is आ जाएगा लेकिन सर इसके लाव आपको कुछ भी नहीं दे रखा है कि कितनी रेडिमेबल value है कितना इसकी price है कुछ नहीं है तो सबको 100 मानेंगे 15% का 15% एज़ित आ जाएगा लेकिन सर इस पे tax benefit जरू दे देना 1-0.30 याने की साड़े 10% तो cost of convertible dimensions की आ गए हमारा फिर है sorry redeemable dimensions फिर आते हमारे से convertible dimensions तो उसे KD2 लिख देता हूं इसे KD1 लिख देता हूं पेटा cost of convertible dimensions से आपकी 10% अब कितनी value पे convert हो रहे हैं क्या issue price है कुछ नहीं रखके तो 10% को as it is assume कल देंगे और इस पे भी हम tax benefits दे देंगे तो सर्थ हमारे पक्स चारो sources की cost निकल के आ गई है अब अपना statement बना ले क्या से computation और वेक वेटे देविज cost of capital या फिर इसे हम को भी बोलते हैं overall cost of capital ठीक है जिस सोर्स लिखेंगे सबसे पहले equity share capital preference share capital redeemable debt और convertible debt तो सबसे पहले हमने चारो sources लिखें उसकी value लिखेंगे कि कितनी है 65 lakh 12 lakh 20 lakh 8 lakh ठीक है जी हमने सब्सक्राइब उनकी value लिखेंगे यह जो यह लिखेंगे यह आपके 7-8 नमबर के अराम से आ सकते हैं इस चैप्टर के अंदर से क्योंकि एक्जामना भी कोशिश करेगा क्यों ज्यादा स्यादा चीज़े कवर करके दे तो ज्यादा स् आपा हetedब करणके अंदर झाद तो जो सास से 7 odd माख वाले कोशन के अंदर तो जो साथ से आपके और साथ माख वाले को यह पिन boss नी कालना है और क्या होगा और टीकह सब्सक निकालते सा रहना मegस क्यों में कोड़ेंगे यह निकालना हो इन इन सिक्यूर्टी का वेट तो बेट आप 65,000,000 आउट ओफ 105 ले कितना बनेगा यह बनेगा आसर 0.62 तो टीक है 12,000,000,000 आउट ओफ 105 कितना बनेगा 0.11 20,000,000 आउफ 105 बनेगा 0.19 8 डिवाद बाइ 105 बनेगा आसर 0.7 बेटा यह जरू देख लेना कि इन सब का टोटल 1 आ रहा है कि नहीं अधरवाइस से हमारा आंसर ठीक नहीं आएगा ठीक है 0.99 आ रहा है तो इसको मैं एक को बढ़ा देता हूँ इसको 0.18 कर देता हूँ ठीक है तो हमने इस सरी के तर वेट निकाल लिए नेक्स्ट क्या निकालना है हमें सर्फ कॉस्ट वो तो हमने उपर निकाली लिए लिए लिख लेते हैं कॉस्ट आफ इक्विटी किता है से नमारा 16.30 अब हमें क्या करना है सर अगर यह हमारा ए है यह हमारा भी है तो वेटेट कॉस्ट निकालना की निया हमें ए इंटू बी कर देना है अब लिखेंगे वेटेट कॉस्ट क्या क्या है 0.62 x 16.3 यह जागा 10.11 0.11, 0.18 into 12, 2.16, 0.19 into 10.5, 1.99, 0.07 into 7, 0.49, तो बेटा हमने जिस जिस source of fund का जितना वेट था उस हिसाब से उसकी cost consider कर ली है और हमारी back निकल के आ जाएगी 10.11 plus 2.16 plus 1.99 plus 0.49 या जाएगी बेटा 14.75 परसेंट है ठीक है जी तो इस ताहिकर से भाई वेटे डेश कॉस्ट आ जाएगी इसे नोट कर लिजे देन वीट कर दो. पीटा एक छोटा से यहां पर ठीक कर लेंगे इस पॉइंट वन टू होगा 14.03% अगर आप सर इसमें वेट में आगे एक एक डेसिमन हो ले लेंगे तो थोड़ा बहुत आपका अगर डेसिमन में 3-4 पैसे उपन नीचे हो जाएगा उसकी इतने कोई देखत वाली बात नहीं है ठीक है चली आप नोट कर लीजे देन वी विल मूव फोवर्वर्ड चली सर वेटे रवेज कॉस्ट अपिटल के हम कुछ और कोशन भी देखेंगे आज ठीक है कोशन नमबर 27 क्या कह रहा है सब पीके हैज अब कोशन के अंदर जो हमारा मारे पास दो करोड रुपे की जिसके अंदर 10,00,000 अब टो उपेक है तो एक शेर कितने का एक्षट विल पे आन नेक्स्ट यह अग्रिद ऑफ रूपीस यह नेक्स्ट यह अग्रिव दे रखा है विच इस्पेक्ट इपकर नग्रिव फैपक्ट तो ग्रोव फाइप पसें मतलब साब कॉस्ट ऑफ इकुटी दे लखी डीजी ए मैं थाट की हमें सारी डेटेल दे रख सब्सक्राइब को बता रखा है सब के अमाउंट दे रखे हम वेट निकाल सकते हैं और हमाई वेट डेविश कॉस्ट कर लेते हैं वैसे तो इसी था मैं आपको चाहता हो में देता लेकिन कोई दिक्कत नहीं थोड़ी आपको प्रैक्टिस और अच्छे से हो जाएगी कोशन नूमबर 27 कोश्ट ऑफ is equal है ultimate डीवन पॉन प्लस ची डीयून के सदे रखे दग के सदे का है अपको चैनल दे रखा है 200 और जी दे रखा है हमें 5% तो पिटा ये निकल के आगे है हमारा 10% cost of preferences अब कुछ नहीं दे रखा तो सर उस पर हम tax benefit भी नहीं देता है तो 11.5% ही माल लेंगे कुछ उसमें change नहीं करेंगे और cost of dividend सर हम किता लेते हैं 100 diventures सर हमें 10% दे रखा है तो हम इसे exit is माल लेंगे लेकिन इस पे सर हम tax benefit दे देंगे तो 6.5% हो जाएगा तो सीधे करते हैं सर computation of weighted average cost of capital अच्छे ये weighted average cost of capital है न जब आगे आप valuations वगरा करोगे ठीक है मालब सब कंपनी की कित्ती valuation मनती है उन सब चीजों में ये weighted average cost of capital बड़ी काम आती है ठीक है वैक बोलते है ठीक है तो big force में भी क्या होता है जाब हम किसी कंपनी का valuation वगरा चेक कर रहे होते हैं investment पर पस से तो हमारे एक specialized team होती है corporate financing team जो weighted average cost of capital हमें निकाल के देती है उस company के निये जिसके basis पर investment देखते है कि हो सही करना है कि नहीं करना है so it's a very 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 important thing और मैं आता हूं वह एक rate निकालने का ना चार से पांच लाग रुपे चार्ज करते है बड़ी company में ठीक हो बड़ी company में एक rate निकालने का चार से पांच लाग रुपे चार्ज करते है चली तो देखते सा competition of work कैसे होगी सबसे पहले हम लिख लेंगे sources value weights rate weighted cost तरफ से पहले बटा source क्या है जमारा source है equity share capital लिख लेते हैं equity share capital उसके बाद है बटा preferential capital और फिर है debentures value कितनी कितनी है 200 lakh 60 lakh 100 lakh यानि की total 360 lakh हो गया है चली सब weights लिख लेते हैं इसका आजाएगा 0.56 कैसे निकाला weights 200 lakh divided by 360 lakh 60 lakh divided by 360 या गया 0.167 और 100 divided by 360 0.277 टोटल करके देखलेंगे एक बाद का 0.277 फ्लस 0.167 फ्लस 0.56 बाद कितनी है 0.2555 लेला तो में एक बाद 60 टृइब्द बाद 365 0.167 ठीक है 100 टृइद बाद 360 सब्स्माइब डुर्लेभाइब दे इस एक प्रवात्या तो यह एक राविए अच्छर जादा रहा है कहीं अज़ेस्ट कर रहें सब्सक्राइब निया रख क्यों आ रहा है अब शैस सही आएगा आज वन आगे बिटे टोटल इसकी कॉस्ट लिख लेते हैं एक्विटी शेयर कैपिटल की यह बिटा दरस परसंट परिफरेंच शेयर की है सारे ग्यारा परसंट और डिवेंचर की है सारे शेयर परसंट निका टोटल आजा गा बिटा बिटा 1.8 प्लस 1.92 प्लस 5.56 प्लस 1.8 प्लस 5 प्लस 5 प्लस तो बेटा इस तरीके से हम simple तरीके से वेटे डेरेज कॉस्ट अफ केपिटल निकाल लेते इस कोशन में से सेकिंड पार्ट और हूँ वह देख लेते क्या है आप से बुला है कंप्यूट निउवेक बुले है आप नया वेटे डेरेज कॉस्ट अफ के बितालो कब if the company raises an additional 50 लाग debt by issuing 12% debenture the company ने additional 50 लाग debt raise करा है by issuing 12% debenture this would result in increasing the expected equity dividend भाई company ने डिबेंच्य कॉल ले लिए तो equity शेक्वाल लेना का भाई हमें भी dividend और शाही है ठीक है तो उन्होंने क्या का कि भाई अगर मैं 50 लाग रुपए debt के बारे में increase कर देता हूँ तो मेरा dividend भी बढ़ जाएगा ठीक है growth rate हमारा same रहेगा और equity share का price fall हो जाएगा 200 लुपए से 160 आ जाएगा तो वो cost of equity बदल जाएगी क्योंकि मेरा P0 बदल गया मेरा dividend बदल गया तो मैं क्या करूँगा revised cost of equity निकाल हूँगा और फिर से revised weighted average cost of capital निकाल देंगे चली देखते है सब कैसे करना है बहुत ही सिंपल है पार्ट टू रिवाइजड के ए ठीक है डीवन डिवाइड वाइड पी जीरो प्लस जी डीवन कितना कहरें सर वह अब कहरें 12.40 हो जाएगा यह 160 हो जाएगा और जी 5% का 5% ही रहेगा फोशन ने साफ़का है कि बहिया उसमें कोई चेंज नहीं आ रहा है तो यह जाएगा बेटर 12.75% ठीक है सर्थ क्या preferent share की cost में और dimension 1 की cost में कोई फरक है अगर नहीं तो वह नहीं निकाल रहे है सीधे kd2 की cost निकाल देने वह कित जाएगा 35% है tax rate हाँ जी सा 35% tax rate है तो 35% benefit मिल जाएगा तो आ जाएगा 12 into 0.65 7.8% ठीक है जी तो दो कॉर्स सर्थ हमने extra निकाल दिये चलिए अब इसका सर्थ computation of new वेक कर देते हैं computation of new वेक कर देते हैं amount weight cost weighted cost ठीक है इस तहीं किसे table बनाएंगे और सर हम एक एक करके साइक चीजिए लिख लेते हैं बिल्कुल वैसे ही निकलेगा सर बस एक source of fund हमारा और बढ़ जाएगा तो यह जाएगा एक्विटी शेयर कैपिटल प्रिफ्रेंशेयर कैपिटल डिबेंचर पहले सर्माएं पास 10 परसेंट वाले डिबेंचर अब आ जाएगे 12 परसेंट वाले डिबेंचर वैल्यू कित्ती सर इनकी तो सेम है 200 लाग 60 लाग 100 लाग और यह सर हमने 50 लाग के और लिए है टोटल बनता है मेरा 410 लाग 200 डिवाद बाइ 410 यह जाएगा 0.487 60 डिवाद बाइ 410 यह जाएगा 0.146 100 डिवाद बाइ 410 यह जाएगा 0.244 और 50 डिवाद बाइ 410 यह जाएगा 0.121 टोटल कर ले देखा सकता है अगर किसी में सर पॉइंट 001 का परखुआ तो उसे अज़ेस्ट कर देंगे 0.487 प्लस 0.146 प्लस 0.244 प्लस 0.121 सब 0.998 आ रहा है तो एक यहां पर बढ़ा दे होता हूँ एक यहां पर बढ़ाएता हूँ तो यह हमारा 1 हो जाएगा ठीक है इसको 1 करना जरूरी यार नहीं तो आपका थोड़ा बहुत आंसर अलग आएगा ठीक है चलिए 1 हो गया कॉस्ट लिए थे पिटा एक्विटी शेयर केपटल की रिवाइस कॉस्ट कितनी आ गई है 12.75 परसंट कॉस्ट अप्रिफरेंशियर सा सेम चलेगी 11.5 परसंट बैट अब 10 परसंट डिवेंचर की ती 6.5 परसंट और जो नहे 12 परसंट डिवेंचर नहीं है उसकी है 7.8 परसंट चलिए कॉस्ट निकाल देते है 12.75 इंटु 0.487 या जाएगी 6.21 0.147 इंटु 11.5 या जाएगी 1. 0.69 0.244 इंटु 6.5 या जाएगी 1.58 0.122 इंटु 7.8 या जाएगी 0.95 तो बैटा कॉस्ट अवरार कॉस्ट अपिता हम निकाल देते 6.21 प्लस 1.69 प्लस 1.58 प्लस 0.95 या जाएगी 10.43 परसंट ठीक है जी तो चलिए इसको नोट करें मैं इतने बीटर डबल चेक कर लेता हूँ कैलकुलेशन आप भी चेक करके नोट कर दीजे मैं एंदे मैं ऑष्याओी भी चरम जा याफट ज़ा भी चेकान gladiक कर दो की कर दो मैं हम जाएगी कर प्लस 1.800 बदीक झाल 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 यह क्या चाहता है जो इसके पास already है उससे ज्यादा चाहता है 10,000,000 रुपे फोर मीटिंगे इस इन्वेस्चिन प्रासर दसलाग इसे रेस करने है इसके पास 2,000,000 रेस करने है तो यह रेसो अगर आपको मिंटेज करना पड़ेगा यानिकी अगर आपको 10,000,000 रेस करने है तो तो यह रेशो अगर आपको दसलाग रेस करने हैं तो तीन लाग डेट से करोगे और साथ लाग एकुटी से करोगे ऐसा हो कह रहे हैं ठीक है कॉस्ट ओफ डेट वह यह डेट रेस करने की कॉस्ट क्या है अगर एक लग असी हजार तक आप रेस करोगे तो 10 परसेंट आएगी बिफोर टेक्स अगर उसके बाद कुछ भी रेस करोगे तो आपकी आएगी 16 परसेंट मतला एक लाक रसी आदा करकर मैं रेस कर रहा हूं तो पज़े 10 परसेंट प्याज देना है उसके उपर जितना भी अमाउंट रेस करूँगा उस पर 16 परसेंट दे परसेंट लगेगा करेंट मार्केट पराइस है सर 44 रुपीस तो यह साइज ठीक है क्या हो गई मेरी डिविदेंट डोस मॉडल की देदी है उन्होंने कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालने के नहीं ठीक है टेक्स रेत है 50 परसेंट सबस्ते पहले हो कह रहे हैं डिटर्माइन तो करते हैं एक एक पार्ट को सॉल बड़े प्यार से समझते हो कोश्चन नंबर 28 सबसे पहले पूश्चा की होई है यह फाइनस हम कहां से करेंगे हमें सा रिक्वार्मेंट कितने की है हमें रिक्वार्मेंट है रूपीस टैनल है कंपनी क्या कहती है वाई डेट इक्विटी का मिक्स होना चाहिए 3 इस टू 7 तो उस हिसाब से दूसर डेट टू इक्विटी मिक्स 3 इस टू 7 इसका मतलब सर हम डेट से लेंगे हम डेट से रेज करेंगे सर तीन लाग रूपे ठीक है सर दस लाग को अगर 3 इस टू 7 रिस्टिब्यूट करेंगे तो डेट से रेज करेंगे सर हम 3 इस टू रूपे ठीक है बेटा कहीं भी अगर आपके इससे डेट टू इक्विटी रेशन लिखा है इसके अंदर हमसे बोला गया है कि भई यह दो लाग दस हजार की और डिरेटेंट डंग है हमारे पास ठीक है दो लाग दस हजार की रेटेंड डानिंग हमारे पास अल्डेटी है तो हमेंसा एक्विटी शेर कैपिटल से कितना रेज करना पड़ेगा 4,90,000 हमारी equity share capital आजएगी तो पहले part का answer से हमारा हो गया है उन्होंने कहे determine the pattern for raising the additional finance सर्थ pattern मैंने बता दिया है आप सर्थ diagram form में बना के हो आप table form में बना के हो कोई दिक्कत नहीं है दोनों में आपको same marks मिलेंगे ठीक है तो उन्होंने सर्थ पहला part कर लिए इसे लिखेंगे part 1 दो number पक्के दूसरे part में क्या कहा रहा है भी या post tech average cost of additional debt बता दो सर हमारे पास debt का क्या है debt up to 1,80,000 कितना है सर हमारा पास 10 टका ठीक है debt 1,80,001 रुपे से 3,00,000 तक क्योंकि से हमें 3,00,000 रेज करना है यह 16 टका ठीक है इस पर साज़ना tax benefit दे दे percentage भी देदे tax benefit कितना है हमारा tax कितना बता है सर इन्होंने 50% बहुत ही बढ़िया या 50% tax मुझे अच्छा लगता है real life में नहीं सिर्फ books में दूसर हमने दोनों cost of debt की cost निकाल दिये question क्या मांग रहा है question क्या रहा है determine the post tax average cost of additional debt इन दोनों debt की average cost कितनी है तो हम निकाल देंगे average cost of additional debt कैसे निकाल देंगे सर जैसे निकालते आ रहें weighted average कर देंगे सर पाच परसेंट ओफ 180,000 प्लस आठ परसेंट ओफ ये कितना अमाउंट है सर 1,20,000 divided by 1,80,000 plus 1,20,000 मतलब सर मैं इसने किसे बता रहा हूँ overall cost कितनी है देखो 1,00,000 असी जार पर 5% दूँगा 1,20,000 पर 8% दूँगा fund मैंने कितने use करें है fund मैंने use करें से 3,00,000 तो मुझे बताओ ये overall average कितनी cost आई मेरी अलागा लगमत बताओ तो है 1,80,000 इन्टू 5% याने कि 9,000 18,600 याने कि 18,600 डिवाइड वाई तो मैं आगे 6.2% याने कि भाई मुझे अलग-अलग मतलता हूँ 10% एक है 16% एक है वो tax से पहले है तो हमने क्या गणा tax के बास की दोनों के rate निकाले पोस tax average मांगा था ठीक है और सर हमने 6.2 दोनों की average cost निकाल दिया हमने का भाई 3,000,000 पे ब्याज किता गया यह बता दो 3,000,000 पे ब्याज किया 18,600 रुपया तो हमने का सर 6.2 इसकी percentage आप भी है पार्ट 3 में क्या पूछ रहे है भाई पार्ट 3 में पूछ रहे है सर रेटेंट रर्णिंग और cost of equity बता दो तो क्या सर अलग-अलग होगी same होगी same होगी क्योंकि पेटा यह पर flotation cost कुछ भी नहीं दे रखी हमें तो हम ke is equal to kre एक ही formula लगा देंगे क्या d1 upon p0 plus g d1 कितना है तो चार रुपे की earning हुई है क्या सर यह इस साल की होगी next year क्योंकि यह इस साल की होगी जब भी आपको data दिया जाता है और data silent होता है मझा सब current year का data दिया गया है इस पे हम growth rate लगा देंगे 1 plus 10 प्रतीशत ठीक है डिवाइड कर देंगे p0 p0 कितना है सर 44 ठीक है क्या सर हम 4 के 4 रुपे dividend में दे रहे हैं नहीं भाई हम खाली इसका 50% देंगे dividend में तो उसको 50% और करेंगे और plus कर देंगे सर ग्रोथ रेट हमारा जो है 10% तो कितना निकल के आ जाएगा पूर इंटू 1.1 इंटू 50% दिवाइड बाई 44 तो बटाए ये 15% निकल के आ जाएगा तो सब कॉस्ट ऑफ एक्कुटी भी आगे ये कॉस्ट और डेट भी आगी लास्ट पर पूछ रहे हैं सर वेटेड एवरेज कॉस्ट बदा दो एडिशनल फाइनेंस की लो जी लो अब तो सर्फ बाई हाथ का खेल है वेटेड वेक लिख देते हैं सीधे शॉर्ट फॉर्म लें वेक और एडिशनल फाइनल क्या एगा साथ सबसे बहला एगा सोर्स एक्कुटी शेर कैपिटल रेटेंड अर्निंग और ठीक हेड अमांट लेखे लेज यह यह जाएका सब 4,90,000 2,10,000 और 3,000 इसके बैसिपे बेट आ जाएगा वेट यह जाएगा 0.49, 0.21, 0.30 इसकी निशलते बेटा कोस्ट 15 परसंट 15 परसंट और बेटा देट की कित्ती है था 6.2 परसंट 6.2 परसंट तो वेटेट कोस्ट कित्ती है आगई ठीक है थी वेटेट कोस्ट कित्ती है आगई 15 इंटू 0.49, 7.35 एककेस इंटू 0.15 यागई 3.15 और 0.3 इंटू 6.2 यागई 1.86 तोटल आगे है बेटा है बेटा है रहाँ 1.86 प्लस 3.15 प्लस 7.35 12.36 परसंट ठीक है जी तो वेटेट अवेटेट कोस्ट और अपने आपसे दिमाग लाकर ट्रिक कर सकते थे जो कई बच्चों की दिमाग में अल्रेटी आ भी चुका है बतायता आपको देखो जब हमारी एक्क्विटी शेर कैपिटल और रेटेंड कि दोनों की कॉस्ट सेम है तो हम दोनों के अमाउंट भी एक साथ लिख सकते हैं ठीक है तो मैं चाहता तो यहां से रिटेंड अर्निंग के लाइन कट कर देता एक्कुटी के आगे ही साथ लाक रुपे लिख देता वेट भी उसका बढ़ जाता और साथ कॉस्टी परसंट कि दोनों की सेम है तो आप एक नोट लिख लेंगे ख़ी बच्चे क्या होता है अलत है के सॉलुशन देखते हों इस दोनों के वह हैं तुम आपको दाएगो एक्कुटी शेयर कैपिटल एंड रेटेंड डर्निंग कैन बी क्लेक्टिवली मज़्ट इन वन लाइन एज एक्कुटी ओनली वेन कॉस्ट इस सेम है तब ही मर्च कर दे न ऐसा न हो कि कॉस्ट अलग अलग है तो भी मर्च कर दी ठीक है दूसरा सदेट सदेट यहां पर आप दो अलग अलग दिखा सकते हो एक लाग असी हर और एक लाग बीस अजार के और दोनों को कम्बाइट भी दिखा सकते हो तो उसका भी एक नोट लिख ले सदेट कैन बी शोन सेपरेटली अलसो बेसिज देयर रेस्पेक्टिव वेल्यू एंड कोस्ट उनकी वेल्यू उनकी कोस्ट उठाके कर देना अब आप कोगे सर एक चीज बताओ आप एक्कुटी शेर कैपिटल ने रिटेन अनिको मर्ज करने को मनना कर रहे हो क्योंकि अगर इनकी कोस्ट अलग अलग है तो लेकिन आपने डैट को मर्ज कर दिया जबकि दोनों की मेब का सब्स्क्री निकाल रखाए तो क्या मैं मर्ज करता बैसे अगर आप मर्ज कर रहे हो तो मर्ज वाला डेस लेन और और एक्विटी शेयर कैपिटल और रिटेंड अगर सेम रेट है तो मर्ज कर सकते हो वन्हा सर्फ प्रैक्टिस ही रखो अलग अलग करनी है क्यों ही मर्ज करें ठीक है चलिए तो पेटा इस कोशन को नोट कर लेंगे फिर हम बढ़ते हैं आगे अच्छा कोशन है बढ़िया है कई बार आ भी जाता है तो नोट कर लेंगे कर देखा ए्या है झाल झाल चलिए जी नेक्स्ट कोशन चलते हैं सब बड़ा बढ़िया कोशन है पढ़ते हैं को सारे बढ़िया बढ़िया चार्ट के लिए काया है और बैर टाइम पास्ट पास हेना कराने आए चलिए राम लिमिटेट इवैलूएट्स और इस एपिटल प्रोजेट उसिंग डिसकाउंटिंग रिट्स वोला पर स्वारी कोशन नमबर 29 कर रहे हैं पहले कर रहे एंक अपरे लिमिटेट इस चलिए जिए अपरेटिंग परेटिंग प्रोफिट अपरेटिंग क्या उपरेंग्छी अपरेटिंग प्रोफिट का क्या has deployed debt which gives total interest charge of 7 lakh विटा आपने debt ऐसा लगा रखा है जिसकी आपकी total value आती है 7,50,000 पर जिसके interest की value आती है ठीक है the firm has an existing cost of equity and cost of debt at 16% and 8% so दोनों की cost भी रखी cost of equity 16% cost of debt 8% the firm has a new proposal before it रिनके सामने एक नया proposal है which requires 75 lakh fund and is expected to bring an additional profit of 14,25,000 सर ये इनके पास एक proposal है जिसके हिसाफस साथ 14,25,000 का इनका profit बढ़ जाएगा लेकिन इन्हें 75 lakhs की additional capital लगानी पड़ेगी to finance the proposal the firm is expecting to issue an additional debt at 8% ये सोच रहे है यह हम finance करने की निए साला debt लेंगे कोई भी equity नहीं लेंगे और जो debt raise करेंगे वो 8% वाला debt होगा and will not be issuing any equity shares in the market assume no tax culture ये साथ कोई tax culture नहीं है you are required to calculate the weighted average cost of capital of कल्णियादम लिमिटेड before the new proposal और after the new proposal मतलब वो कहरें कि proposal से पहले इनकी weighted average cost of capital किती थी और proposal के बाद इनकी weighted average cost of capital किती है बता तो ठीक है आप कहोगे सर हमें cost of debt cost of equity तो दे रखता है क्या ही दिक्कत है लेकिन मेटा book value नहीं दे रखिया आपको इस question में तो इस question में आप क्या सीखोगे के book value निकालना तो star लागे उपर लेग दो ध्यान रहेगा how to determine book value ठीक है जी book value का से determine गनी है वो हम यहाँ पर सीखेंगे तो चलिए जी solve करते है question number 29 कर निकालना सर वेटेट इस cost of capital यह बस लेकिन उससे पहला में book value निकालनी है तो हम आ जाते है question number 29 बिटा आपका interest on debt कितना है interest on debt सर साड़े साथ लाख रुपए साड़े साथ लाख के interest on debt है हाँ जी सर और cost of debt किसी नहीं है से cost of debt है 8 परसेंट तो बिटा किसी amount पे 8 परसेंट लगा होगा तब आपको साड़े साथ लाख रुपए पे करने पड़े होगे होगे होगा नहीं होगा इसा हाँ बिल्कुल होगा तो amount of debt में निकाल सकता हूं पे बिल्कुल बिल्कुल आया होगा तो सर क्या में value of debt निकाल सकते हूं उसे बिल्कुल निकाल सकते हैं सब 93,75,000 रुपीज 93,75,000 रुपीज आपको सब वैल्यू ओफ टेट इंकर करनी पड़ेगा चलिए जी इसके बाद बेटा हमें निकालनी है वैल्यू ओफ एक्विटी बेटा अगर मैं EBIT की बात करूँ तो हमारा कितना दे रखा है 34,50,000 ठीक है 34,50,000 दे रखा है अगर सर मैं इसमें से interest less कर दूँ तो मेरा कितना आ जाएगा 7,50,000 अगर मैं less कर देता हूँ तो मेरा आ जाएगा 34,50,000 माइनस 7,50,000 27,00,000 रुपे इसे क्या कहते है सर अर्निंग बिफोर टेक्स ठीक है अर्निंग बिफोर टेक्स कर दिया तो यह अर्निंग बिफोर टेक्स आ गई यह फिर प्रॉफिट बिफोर टेक्स कर दो एक ही बात है तो बिटा अब हमारा टेक्स कितना सर जीरो है तो इसे मैं अर्निंग बिफोर टेक्स भी बोल सकता हूँ और इसी को मैं earning after tax भी बोल सकता हूँ तो बिटा मैं ये कह सकता हूँ कि ये जो earnings है ये सारी की सारी equity shareholders की है तो इसको मैं ये भी लिख सकता हूँ earning before tax भी है ये ही मेरी earning after tax भी है और ये है मेरी earnings available earnings available for equity share holders ठीक है वो भी सर यही है अब बिटा याद करो सर हमने earning yield model पड़ा था वहाँ पे मारी cost of equity क्या होती थी सब वहाँ पे होती थी earnings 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 divided by हमारा उताज़र net proceeds या book value कुछ भी कदर इन्टू 100 ठीक है तो net proceeds तो है नहीं सर आम इसे book value माल देंगे तो एक तरीके से मैं कह सकता हूँ कि जो यह 27 लाग रुपे है यह 16% हमने जब cost equity value पर compute करा होगा तो आयए होंगे ठीक है तो अगर के मेरी 16% है earning बेटा मेरी है 27 लाग रुपे तो book value of equity कितनी होगी वह हमें पता चल जाएगा आपको अगर नहीं सर यह book value नहीं यह 65,000 ठीक है जी वन करोर 68,75,000 इसकी बेटा book value आगई तो अब हमने सर दोनों की book value निकाल दी है क्या हम सर दोनों की weighted average cost of capital निकाल सकते हैं बेलकुल निकाल सकते हैं तो सर हमें क्या निकाल लिए calculate weighted average cost of capital before the new proposal अभी तो new proposal की कुछ बात ही नहीं हुए अभी तो old proposal की बात चल लिए तो new proposal के हिथाब से आप लोग फटाफट weighted average cost of capital निकाल लिए मैं आपको 2 minute देता हूँ चलो 3 minute देता हूँ फटाफट solve करो क्योंट झाल झाल चलिए तो सर हमने अब निकालनी है कंप्यूटेशन ओ ओफ वेक बिफोर प्रपोजल मतलब सर अभी हमने कुछ नया रेज नहीं करा है उससे पहले की निकाल रहे हैं चलिए जी निकाल देते हैं सोर्स एक्विटी शेर कैपिटल डेट सब दो ही सोर्स हैं बड़ी असान वाली बात है वेल्यूट वेट कॉस्ट कॉस्ट सोला परसेंट और आट परसेंट टेक्स का कुछ अक्कर ही नहीं है वेटेट कॉस्ट निकाल देते हैं तो बटा वेल्यू कितनी है वन करोर शिक्स्टी एट लैक सेविन्टी फाइट फाउजन यहां पर वैल्यू है और इसकी वैल्यू है 93,75,000 अज़र टोटल वैल्यू किती होगी 1 करोड 68,75,000 प्लस 93,75,000 या किसे 2 करोड 62,50,000 चलि इसा दोनों का वेट्स निकाल देते हैं 168,75,000 डिवाद 2,62,50,000 या जाएगा 0.643 93,75,000 डिवाद 2,62,50,000 या जाएगा 0.357 0.643 ब्लस 0.357 या जाएगा 0.643 इंटू 0.643 इंटू 16 या जाएगा 10.29 0.357 इंटू 8 या जाएगा 2.86 और दोनों का मिला के आजाएगा सरी 10.29 ब्लस 2.86 13.15 परसंट ठीक है की तो सर हमारा वेटे डेश कॉस्ट और केपिटल बिफोर प्रपोसल आ गया है 13.15 परसंट अब वो कह रहे हैं आफ्टर प्रपोसल और बता दो लो जी लो वो भी कर देते हैं उसमें कौंसी बड़ी बात है वेट आफ्टर प्रपोसल क्या हमारा डेट इंक्रीज हो गया है हां सर हो गया है तो सोर्से में अगर बात करें अगर सोर्से में हम बात करें तो हमारी आएगी साथ सबसे पहले एक्विटी शेर कैपिटल फिर आएगा डेट वन फिर आएगा डेट टू ठीक है जी अमाउंट लिख लेते हैं अगर एक्विटी शेर के पिटल थी तो बुक वैल्यू सेम रहेगी क्योंकि हमने कुछ नया रेज ही नहीं करा है तो वन करोड शिक्स्टी एट लैग 75,000 ठीक है बुक वैल्यू सेम रही तो यगर डेट वन की बात करें तो उसकी बुक वैल्यू भी सेम रही कितनी थी 93,75,000 और डेट टू हमने सर्ख कितना रेज करा है हमको सर चाहिए पैसा 75 लग का तो हमने सर 75 लग ये रेस कर दिया है ठीक है टोटल हमारा कितना आगे 168 75,000 प्लस 93 75,000 प्लस 75 लग या आगे सर 3 करोर 37 लग 50,000 ठीक है इसके पैसे पर वेट्स निकाल देते हैं वेट्स निकाल देते हैं थाए है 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 वन करोड शिक्ष्टी एट लाइट साथ देना वेट तो बदल जाएंगे पॉइंट फाइज दिरू कि बच्चों देसर वेट भी सेम चाहत देते हैं नहीं बदल जाएंगे नहीं डेट आ गया है नहीं कि वेट आपका चेंज हो जाएगा बड़ा परिशान करा इसना है ठीक है तो मेटा वेट वेट आप ऐसा मत कर देदा कि सेम लेकिया जाना सब वैल्यू सेम है वेट तो बदल जाएंगी क्योंकि साथ टोटल कैपिटल बदल रही है हमारी वेट्टाए एक मिनेट देना जरग आपका प्रणत सीची है तो इसका बेट वेट आगे बिटा 0.50 लाइब दो सब्सक्तान करें से बिटा 0.27 या गया है 0.23 ठीके जी सरी टोटल आजाया कापान एक कोस्ट लिख ले थैं सब्सक्तान केते हैं सरथ हमें दे रखी कोर्शन में 16 परसेंट ठीके जी समझने वाले अच्छे समझ गए है डेट वन है सर आट परसेंट और न्यू डेट हमने कित्ते पर रेस करा है अच्छा वो भी एट परसेंट पर चलो जी इसको भी एट परसेंट ही माल लो बात शता हो बई अब आप यहां पर क्या गल्ती करने वाले हो इसकी एक्विटी शेर कैपिटल की कॉस्ट बदल जाएगी क्यों क्यों कि सर हमने देखा था यहां पर हमने अर्निंग्स के बेसिस पर कॉस्ट निकाली थी वह हमारे पास एक उप्शन था अब जब बेटा आफ्टर अजर प्रपोजल आपकी अर्निंग्स चेंज हो जाएंगी तो आपकी क्या एक्विटी शेर कैपिटल चेंज ही होगी सर बिल्कुल होगी तो बेटा पहले हम रिवाइस्ट अर्निंग्स कितनी होगी सर इबी आईटी हमारा पहले कितना था सर पहले था हमारा 34,50,000 और यह कितने से इंक्रीज हो जाएगा आफर दा प्रपोजल सर 14,25,000 से इंक्रीज हो जाएगा यह आएगे 48,75,000 तो मेरी अर्निंग बेफोर इंटरस बढ़ गई माइनस इंटरस्ट मेटा पहले कितना इंटरस्ट लेस हो रहा था से इंटरस्ट अब सर जो हमने निव डेट लिया है उस पे भी इंटरस्ट लेस होगा हाँ जी सर बिल्कुल होगा कितना होगा सर हमने लि 75,000 इंटू 8% सर 6,000,000 और माइनस हो जाएगा तो हमारी अर्निंग बिफोर टैक्स या अर्निंग आफ्टर टैक्स या अर्निंग अविलेबल फॉर एक्विटी श्योल्डर कितना हो जाएगा यह जाएगा सर 35,25,000 इसको हम लिखते हैं EAT ठीक है और EAE अर्निंग अविलेबल फॉर एक्विटी शेयर होल्डर्स ठीक है तो सर हमाई कॉस्ट आफ एक्विटी कितनी आ जाएगी EAE divided by जो भी बैटा उसकी book value है वो into 100 तो market value नहीं है issue price नहीं है तो मैं book value भी लेके चल रहा हूँ कितनी की कॉस्ट सर 1 करोड 68,75,000 into 100 20.88% 20.89% मैं से लिख सकता हूँ तो बिटा जो मेरी कॉस्ट है ये चेंज हो जाएगी और इस पे आप रेफरेंस दोगे working note 1 का ठीक है जी तो यह है था इस question का main catch जो बच्चे कर बढ़ कर दे दो दो चीज़ें की हमने इस पे की सर पहले तो हमने earnings के basis पे और interest के बेसिस पे value निका ली दोनों की उसके वाद जो हमने देखा earning बदल गी तो मेरी cost of debt नहीं cost of equity भी बदल जाएगी तो उसे लिख देते हैं working note 1 ठीक है यह काम rough में मत करके आ जाना भाई fair में करके आना मास कर जाएंगे नहीं तो चलिए अब निकाल देते हैं weighted cost 20.89 x 0.5 किता हो गया 10.44 0.27 x 8 2.16 0.23 x 8 1.84 total में किता हो गया 10.44 plus 2.16 plus 1.84 या गया गया 14.44 4% तो बिटा after the proposal हमारी cost of weighted average cost of capital बढ़ गई है in comparison to before proposal reason क्या है क्योंकि सारा आपकी earning बढ़ गई earning बढ़ गई तो आपकी cost of equity भी बढ़ गई है चलिए इस question को बिटा note करेंगे आज हम और question नहीं करेंगे इस question को note कर लिए देख लेते हैं आपको homework में आज आज कौन सा question दे सकते हैं चलिए note करेंगे देख पड़ापट करेंगे इस करेंगे यूद करेंगे देख लेक्या हैं झाल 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 चली जी तो सर हमने ये भी conclude कर लिया तो वेटे डेविज कॉस्ट ऑफ केपिटल हमारा 50% खदम हो चुगा था 50% क्यों वेटा जो बचा हुआ 50% है न वो वहाँ पर concept पूरा से में सिर्फ हमारी values बदर जाती तो हम तब समझेंगे हम सेकेंड पार्ट करेंगे अपनी नेक्स क्लास पर तो बिटा नेक्स क्लास में हमारा चैप्टर कतम हो जाएगा आज के बिटा मैंने आपको होमवक कोशन बता रखें कौन कौन से वाँ फिल से बतायता हूँ कोशन नंबर 24 का पार्ट 2 करेंगे कोशन नंबर 25 करेंगे कोशन नंबर 21 करेंगे छोटे-छोटे से कोशन दिये बहुत इसके लाव कोई कोशन और नहीं दिया है बिटा क्या करेंगे आप कोशन नंबर 30 अटेंप्ट करेंगे ठीक है मैं नहीं कह रहा है आपसे सॉल हो पाएगा यह लेकिन अटेंप्ट करेंगे है क्या कोशन में बिटा कोशन में बोल रखा है आपको WACC दे रखा है आपको वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल निकाल के दिया हुआ है कोशन ने लेकिन उसने कॉस्ट ऑफ डिबेंचर और कॉस्ट ऑफ टर्म लोन नहीं दे रखी तो उसे एक्स या वाई मानके जो भी आपको मानना है नॉमनिक लेचर मानके सॉल्व क करना इस कोशन में कुछ टेक्निकल नहीं है बस आपको सर इस बार वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल दे रखी लेकिन जो सिक्योरिटी वाइस कॉस्ट होती थी वो नहीं दे रखी है ठीक है उनके बीच है रिलेशन दे रखा है तो इसको अटेंट करेंगे नहीं हो झाल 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 झाल